जय हिंद दोस्तों, आज का हमारा वीडियो टॉपिक है types of fault in power system. कहने का मतलब दोस्तों कि हमारे power system में कितने तरह के फॉल्ट हो सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो हम लोग को समझना पड़ेगा कि आखिर हमारा फॉल्ट क्या होता है, फॉल्ट किसको कहते हैं। तो दोस्तों मान लीजिए कि ये हमारा एक जनरेटिंग स्टेशन है और यहाँ से क्या होता है कि हम लोग वायर को बिछाते हैं ट्रांसमिशन लाइन को, उसके बाद क्या होता है कि ये सप्लाई हमारे घरों के पास पहुँचती है, ठीक है, ट्रांसमिशन लाइन के द्वारा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे कभी भी क्या हो सकता है कि हमारा आंधी चलेगा, तूफान चलेगा, या फिर मान लीजिए इस पर बिजली गिर गया, आकाशीय बिजली, या फिर किसी भी प्रकार का जैसे मौसम के कारण इस पर पेड़ भी गिर गया, आंधी तूफान के कारण पेड़ गिर गया, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे क्या होता है कि हमारा शॉर्ट सर्किट होता है। तो शॉर्ट सर्किट हो गया मतलब क्या हो गया कि यहाँ पे जो हमारा कंटिन्यूटी मिल रहा था, जो सप्लाई, वो हमारा क्या हो गया, एक तरह से इंटरप्ट हो गया, मतलब कि बीच में बाधा डाल दिया। तो इसी को हम लोग फॉल्ट बोलते हैं, मतलब कि किसी भी प्रकार का हमारा सप्लाई में रुकावट पैदा हो जाना, उसको हम लोग फॉल्ट बोलेंगे। या फिर दोस्तों कोई वायर हमारा है तो वो हमारा क्या होता है, पोल से टूटकर नीचे ज़मीन में गिर गया, तो क्या हो गया, यहाँ पे भी हमारा फॉल्ट हो गया। फॉल्ट में क्या होता है दोस्तों, बेसिकली यहाँ पे मान लीजिए कि हमारा टूट गया तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हमारा करंट ज़्यादा मतलब कि बढ़ जाएगा, करंट का मैग्नीट्यूड जो होगा वो जैसे दस एम्पियर जा रहा था तो बीस एम्पियर हो गया। तो फॉल्ट कहने का सिंपल सा मतलब जहाँ पे शॉर्ट सर्किट हो या फिर तार टूट गया हो या फिर किसी भी प्रकार का इसमें प्रॉब्लम होता है तो उसको हम लोग फॉल्ट बोलते हैं, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों हम लोग power system में फॉल्ट समझने से पहले हम लोग को यह समझना पड़ेगा कि जो भी हमारा यहाँ पे जनरेटिंग स्टेशन में बिजली बन रहा है उसको यहाँ पे हमारा जो घर में है वहाँ तक पहुँचने में कितने तरह का हम लोग पावर सप्लाई का यूज करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग दो तरह का पावर सप्लाई का यूज करते हैं। पहला होता है हमारा ओवरहेड, मतलब कि जो भी हमारा यहाँ पे जनरेटिंग स्टेशन में बिजली जनरेट हो रहा है उसको हम लोग यहाँ पे पोल के थ्रू वायर लगा लगा कर क्या करते हैं कि ढेर सारा पोल लगाते हैं। तो ये क्या हो गया, ये हमारा ओवरहेड हो गया, मतलब कि हमारा सर के ऊपर से ये हमारा बिजली को लाया जाता है घर तक, ठीक है दोस्तों। और दूसरा होता है हमारा दोस्तों अंडरग्राउंड, कहने का मतलब कि इसको हम लोग सिंपली ज़मीन के अंदर में केबल के थ्रू बिजली को ट्रांसफर करते हैं एक जगह से दूसरे जगह पे। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम लोग ओवरहेड लाइन के बारे में बात करेंगे, उसके बाद हम लोग अंडरग्राउंड के बारे में समझेंगे। तो दोस्तों ओवरहेड लाइन में भी हमारे दो तरह के फॉल्ट होते हैं। पहला होता है हमारा Symmetrical fault और दूसरा हमारा होता है एसिमेट्रिकल फॉल्ट। दोस्तों आप समझते हैं कि Symmetrical fault क्या होता है, एसिमेट्रिकल फॉल्ट क्या होता है। तो दोस्तों Symmetrical मतलब देखिए नाम से आपको पता चल रहा है कि इसमें हमारा तीनों फेज में बराबर बराबर होगा। जैसे कि मान लीजिए आर वाई बी, ये हमारा तीन फेज होता है, तीन, तीन ही फेज हमारा यहाँ पे जनरेटिंग स्टेशन से ट्रांसफर होता है, ठीक है दोस्तों। तो Symmetrical कहने का मतलब क्या कि तीनों हमारा शॉर्ट करेगा, मतलब कि तीनों में जो हमारा, जैसे कि यहाँ पे मान लीजिए पहले हमारा पाँच एम्पियर का करंट यहाँ से फ्लो हो रहा था, ठीक है। अब क्या होता है कि सब शॉर्ट होगा, जब फॉल्ट इसमें आएगा Symmetrical जब फॉल्ट होगा तो तीनों में क्या होता है कि हमारा करंट हमारा क्या होता है, शॉर्ट सर्किट में करंट हमारा बढ़ता है। तो पहले सब में जा रहा था पाँच पाँच एम्पियर, ठीक है, इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी पाँच पाँच एम्पियर। अब यहाँ पे शॉर्ट हो गया, तीनों एक दूसरे में शॉर्ट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे बीस एम्पियर जो फ्लो हो रहा है, मान लीजिए शॉर्ट सर्किट में हमारा बीस एम्पियर हो रहा, तो तीनों फेज में क्या होगा कि हमारा यहाँ पे बीस बीस एम्पियर फ्लो होगा, मतलब कि Symmetrical fault में हमारा तीनों में जो करंट का जो मैग्नीट्यूड होगा वो हमारा बराबर होगा, ठीक है।
अब दोस्तों हम लोग समझते हैं एसिमेट्रिकल फॉल्ट। तो दोस्तों जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पे हमारा तीन फेज है आर वाई बी, ठीक है, ये तीन फेज हमारा हो गया। अब दोस्तों एसिमेट्रिकल में क्या होता है कि मान लीजिए किसी एक वायर में हमारा फॉल्ट हो गया तो दो वायर तो हमारा ठीक है, इसमें किसी भी प्रकार का दिक्कत नहीं होगा। या फिर मान लीजिए किसी दो वायर में फॉल्ट हो गया तो तीसरा हमारा क्या होगा, इजीली चलेगा, मतलब कि इसमें फॉल्ट नहीं हुआ है। तो जैसे कि इसमें मान लीजिए कि हमारा बीस बीस एम्पियर फ्लो, मतलब कि पहले अगर पाँच एम्पियर यहाँ से जा रहा था तो अब शॉर्ट होने के बाद क्या होगा, इसमें इसमें बीस बीस एम्पियर हो गया, लेकिन इसमें क्या हो गया, पाँच ही एम्पियर जा रहा है। मतलब कि सिंपल से समझिए कि कभी भी तीनों हमारा एक बार फॉल्ट नहीं करेगा। Symmetrical में क्या होता है कि तीनों एक बार शॉर्ट सर्किट हो गया, तीनों में एक ही बार फॉल्ट आएगा, लेकिन एसिमेट्रिकल में कभी भी तीनों में एक बार में नहीं आएगा, चाहे तो एक वायर में आए या फिर दो वायर में आए, तीसरा हमारा क्या होगा, हमेशा खाली रहेगा, मतलब कि तीसरा में नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों Symmetrical में भी हमारे दो तरह के फॉल्ट आते हैं। पहला होता है ट्रिपल एल फॉल्ट और दूसरा होता है triple L G fault. Triple L कहने का मतलब line to line to line fault और ट्रिपल एल जी कहने का मतलब line to line to line to ground fault. ठीक है दोस्तों, थोड़ा सा आप वेट करिए, आपको लास्ट तक वीडियो देखिए, आपको सारा चीज़ समझ में आने वाला है, आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। ठीक है दोस्तों। अब देखिए ट्रिपल एल फॉल्ट कहाँ पे आता है, जैसे कि दोस्तों ये हमारा आर वाई आर फेज हो गया, ये हमारा वाई फेज हो गया और ये हमारा बी फेज हो गया। ठीक है, अब मान लीजिए किसी प्रकार से ऊपर में हमारा हवा चल रहा है, काफ़ी तेज हमारा आंधी तूफान है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे क्या होता है, तीनों वायर एक दूसरे में टच हो जाते हैं, तो इसे बोलते हैं ट्रिपल एल फॉल्ट। ठीक है दोस्तों, और ये सबसे ज़्यादा हमारा डेंजरस फॉल्ट होता है। मैं लास्ट में कुछ क्वेश्चन भी करवाने वाला हूँ जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इसे हम लोग बोलते हैं ट्रिपल एल फॉल्ट। अब दोस्तों ये ट्रिपल एल जी फॉल्ट क्या होता है, तो जैसे कि मान लीजिए कि यही आर वाई बी है। ठीक है, अब ये तीनों फॉल्ट मान लीजिए इस पर हमारा कोई पेड़ गिर गया, ये तीन जो वायर है इस पर हमारा एक पेड़ गिर गया। ठीक है दोस्तों, ये पेड़ इस प्रकार से हमारा इस पर गिर गया टूट कर, तो क्या होगा कि ये तीनों तो आपस में शॉर्ट हुए ही हुए, साथ ही साथ ही इस पेड़ के थ्रू क्या होगा कि ये हमारा ग्राउंड भी हो गया, तो इसे हम लोग बोलते हैं ट्रिपल एल जी फॉल्ट। ठीक है, अब दोस्तों ये तो हम लोग समझे कि Symmetrical fault में हमारा दो तरह के फॉल्ट होते हैं, एक ट्रिपल एल और दूसरा होता है ट्रिपल एल जी फॉल्ट। अब हम लोग समझते हैं कि एसिमेट्रिकल में कितने तरह के फॉल्ट होते हैं। तो दोस्तों इसमें हमारे चार तरह के फॉल्ट होते हैं। पहला होता है हमारा एल जी फॉल्ट, दूसरा हमारा होता है एल एल फॉल्ट, तीसरा हमारा होता है डबल एल जी फॉल्ट और तीसरा चौथा सॉरी चौथा हमारा होता है डबल एल जी फॉल्ट। ठीक है दोस्तों, मैं सबको समझाने वाला हूँ अच्छा सा वीडियो को बस लास्ट तक देखिए। दोस्तों एल जी मतलब कहने का मतलब क्या, लाइन टू ग्राउंड फॉल्ट। जैसे कि तीन फेज हो गया आर वाई बी, ठीक है, तो एक फेज मान लीजिए किसी भी प्रकार से हमारा यहाँ पे टूटकर जमीन से टच हो गया, या फिर जमीन से टच नहीं हुआ तो मान लीजिए कोई अभी हमारे यहाँ पे पेड़ था, ये पेड़ इसमें क्या हुआ टच हो गया, या फिर पेड़ इस वायर पे गिर गया, तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे देखिए यहाँ पे हमारा एल जी फॉल्ट हो गया, तो एक वायर जो हमारा ग्राउंड के साथ टच हो गया तो इसको हम लोग एल जी फॉल्ट बोलेंगे। अब दोस्तों दूसरा हमारा L L fault, line to line fault. तो दोस्तों इसमें भी समझ लेते हैं आर वाई बी, ये हमारा तीन फेज है, तो इसमें क्या होता है कि लाइन टू लाइन मतलब कि एक दूसरे में ये टच होगा, मतलब कि अपने आप में ही टच हो गया, दो फेज है, चाहे इससे इससे हो जाए या फिर इससे इससे, मतलब कि कोई भी दो वायर जो है वो आपस में टच हो जाएगा, तो उसको हम लोग एल एल फॉल्ट बोलेंगे। ये किस तरह से हो सकता है? तो दोस्तों ये समझ लीजिए कि कभी भी हमारा आंधी तूफान चला तो आपस में क्या होता है कि वायर हमारा हिले डुलेगा, तो इससे क्या होता है कि एक दूसरे में ये शॉर्ट हो सकते हैं, तो इसको हम लोग एल एल फॉल्ट बोलते हैं। अब तीसरा हमारा है line to line to ground, तो इसको भी हम लोग समझ लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे हम लोग तीन फेज बनाए, आर वाई बी, ठीक है। तो लाइन टू लाइन कहने का मतलब क्या, कोई भी दो वायर आपस में शॉर्ट सर्किट होगा और वो क्या होगा, ग्राउंड फिर हो जाएगा। जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पे हमारा पेड़ गिर गया इन दोनों पे, तो दोनों पे अगर पेड़ गिर जाएगा तो क्या होगा, ये दोनों हमारा आपस में शॉर्ट भी हो जाएगा प्लस में ग्राउंड भी हो जाएगा, ठीक है। या फिर मान लीजिए कोई दो वायर हमारा शॉर्ट हुआ और एक वायर क्या होगा कि हमारा ये ग्राउंड से टच हुआ, मतलब सिंपल सा बात है कि दो वायर आपस में शॉर्ट होना चाहिए और फिर वो ग्राउंड हो जाना चाहिए, उसको हम लोग L to L to G बोलेंगे, मतलब line to line to ground fault इसको बोलेंगे। अब दोस्तों चौथा है line to line to ground. अब यहाँ पे आपको कंफ्यूजन होगा कि ये दोनों तो हमारा सेम ही है, तो दोस्तों दोनों सेम नहीं है। देखिए यहाँ पे हमारा क्या है, दो लाइन आपस में शॉर्ट होकर फिर क्या हुआ, ये ग्राउंड हुआ। अब दोस्तों इसको हम लोग समझते हैं line to line to ground एक और, ये आर वाई बी, ये हमारा तीन फेज हो गया। इसमें क्या होता है कि कोई भी आपस में दो वायर टच होगा, ठीक है, शॉर्ट सर्किट के कारण कोई भी दो वायर आपस में टच हो गया और ये ग्राउंड है वो तीसरा वायर होगा। मतलब कि इसमें क्या होता था, एल एल जी वाला, इसमें क्या होता था कि जो दो वायर टच हुआ उसी में से फिर क्या होगा, वो हमारा ग्राउंड होगा। जबकि इसमें क्या होता है कि कोई दूसरा वायर हमारा टच होगा, जो तीसरा है ये हमारा क्या होगा, किसी प्रकार से इसमें समझ लीजिए इसमें हमारा पेड़ टच हो गया या फिर ये जमीन से टूट कर गिर गया और इसमें क्या हो गया, हवा हवा से समझ लीजिए हमारा शॉर्ट सर्किट हो गया। मतलब समझिए कि बेसिकली तूफान उफान चलने के कारण। तो यहाँ पे क्या होगा कि ये, ये दो अलग अपना शॉर्ट हुआ है लाइन टू लाइन और ये जो ग्राउंड है वो तीसरा अलग अपना हुआ, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं फिर से समझाता हूँ और उसके बाद मैं दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछने वाला हूँ। ये क्वेश्चन आर के राजपूत में और कहीं भी electrical इंटरव्यू में या फिर किसी भी एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं। दोस्तों ओवरहेड में हमारे दो तरह के फॉल्ट आते हैं, पहला हमारा Symmetrical fault, दूसरा हमारा एसिमेट्रिकल फॉल्ट। Symmetrical fault में भी हमारे दो तरह के फॉल्ट होते हैं, एक हमारा होता है ट्रिपल एल फॉल्ट और दूसरा हमारा होता है ट्रिपल एल जी फॉल्ट, ठीक है। और फिर एसिमेट्रिकल में हमारे चार तरह के फॉल्ट होते हैं, एक हमारा एल जी फॉल्ट, फिर एल एल फॉल्ट, फिर डबल एल जी फॉल्ट, फिर एक आता है डबल एल जी फॉल्ट। इस दूसरा इसमें भी आपको यहाँ पे समझ लेना अच्छा से कि इन दोनों में हमारा कंडीशन अलग अलग होता है, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछता है कि which is most dangerous fault, मतलब कि सबसे ज़्यादा हमारा डेंजरस फॉल्ट कौन होता है। तो दोस्तों सबसे ज़्यादा डेंजरस फॉल्ट हमारा ट्रिपल एल फॉल्ट होता है, line to line to line, ये जो तीन फेज होता है ये जो आपस में टकराते हैं ये काफ़ी ज़्यादा हमारा डेंजरस होता है। और ये किसमें हमारा आता है, ये हमारा Symmetrical fault में आता है, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों एक क्वेश्चन और आता है कि कौन सा फॉल्ट है जो हमारा सबसे ज़्यादा ओकर होता है, मतलब कि which fault will more occur. तो दोस्तों एसिमेट्रिकल फॉल्ट हमारा सबसे ज़्यादा ओकर होता है ट्रांसमिशन लाइन में, ठीक है। क्योंकि दोस्तों कभी कभी क्या होता है, कभी क्या हमेशा क्या होता है, फॉल्ट किस प्रकार से आते हैं, कभी हमारा यहाँ पर वायर टूट कर नीचे गिर गया जमीन से, या फिर क्या होता है दो तड़ापड़ा में शॉर्ट हो गए हवा चलने के कारण, तो क्या होता है कि ये हमारा एसिमेट्रिकल फॉल्ट में ही आता है। तो दोस्तों एल जी फॉल्ट हो गया या एल एल फॉल्ट हो गया, इसमें किसी भी प्रकार का फॉल्ट आ सकता है। तो एसिमेट्रिकल फॉल्ट हमारा power system में सबसे ज़्यादा आता है, जबकि सबसे कम जो हमारा फॉल्ट आता है वो हमारा Symmetrical fault आता है। लेकिन सबसे डेंजरस कौन आता है, तो हमारा ये ट्रिपल एल फॉल्ट आता है।
सबसे कम फॉल्ट power system में क्या आएगा तो Symmetrical fault, और सबसे ज़्यादा फॉल्ट किसमें आता है तो ये हमारा एसिमेट्रिकल में है, क्योंकि इसमें हमारा एलजी फॉल्ट भी हो सकता है, एलएल फॉल्ट भी हो सकता है। अब दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात कर लिए ओवरहेड के बारे में, समझ गए कि इसमें हमारे कितने तरह के फॉल्ट आते हैं। अब हम लोग समझते हैं दोस्तों अंडरग्राउंड में कितने तरह के फॉल्ट आते हैं। अब दोस्तों अंडरग्राउंड में हमारे तीन तरह के फॉल्ट आते हैं। पहला होता है हमारा ओपन सर्किट फॉल्ट, दूसरा होता है हमारा शॉर्ट सर्किट फॉल्ट और तीसरा हमारा होता है अर्थ फॉल्ट। दोस्तों अंडरग्राउंड कहने का मतलब क्या कि जमीन के अंदर हमारा केबल बिछाया जाता है, उसके द्वारा हमारा क्या होता है इलेक्ट्रिसिटी को ट्रांसफर किया जाता है। तो दोस्तों ओपन सर्किट फॉल्ट समझते हैं। ओपन सर्किट फॉल्ट कहने का मतलब कि हमारा केबल बिछाया गया है तो केबल कहीं पर भी क्या हो सकता है, हमारा टूट सकता है, मतलब किसी भी प्रकार का बीच में से हमारा ब्रेक हो सकता है, तो इसको हम लोग बोलते हैं ओपन सर्किट फॉल्ट। ठीक है दोस्तों। दोस्तों दूसरा हमारा है शॉर्ट सर्किट फॉल्ट। तो इसमें भी क्या होता है दोस्तों, हम लोग अंडरग्राउंड में तीन केबल बिछाते हैं, आर वाई बी, इसमें भी हमारा जाता है। तो दोस्तों मान लीजिए कोई भी हमारा तीन वायर यहाँ पे फेज जा रहा है, ठीक है, तो कोई भी दो वायर अगर हमारा आपस में शॉर्ट सर्किट हो गया तो क्या होगा, वो हमारा शॉर्ट सर्किट फॉल्ट हो गया। या फिर मान लीजिए कि तीन वायर अगर आपस में शॉर्ट सर्किट हो गया तो ये तीन वायर भी शॉर्ट सर्किट हो गया, तो इसको बोलेंगे शॉर्ट सर्किट फॉल्ट। और ये तीनों जब आपस में जब फॉल्ट हो गया तो इसको हम लोग बोलते हैं ट्रिपल एल फॉल्ट, मतलब कि सबसे मोस्ट डेंजरस फॉल्ट क्या होता है, ट्रिपल एल फॉल्ट। ये दोस्तों किस प्रकार से हो सकता है, तो मान लीजिए कभी हमारा ओवर ज़्यादा हैवी इक्विपमेंट लगा दिए तो यहाँ पे क्या होगा, ज़्यादा करंट ये खींचने लगेगा, तो इसके कारण क्या होगा, इसका इंसुलेशन फेल हो सकता है, या फिर किसी भी और भी कई तरह का प्रॉब्लम हो सकते हैं। मान लीजिए कभी जेसीबी की खुदाई हो रहा तो यहाँ पे क्या होगा, खोदते खोदते अगर मान लीजिए कभी भी हमारा केबल से टच हो गया तो यहाँ पे ये आपस में शॉर्ट हो सकते हैं। तो इससे क्या होता है कि हमारा शॉर्ट सर्किट फॉल्ट होता है, मतलब कम से कम दो वायर एक दूसरे में टच होना चाहिए, तब हम लोग बोलेंगे कि वहाँ पे हमारा शॉर्ट सर्किट फॉल्ट हुआ है। तीसरा हमारा है अर्थ फॉल्ट। तो दोस्तों अर्थ फॉल्ट नाम से ही पता चल रहा है कि कोई भी हमारा वायर यहाँ पे केबल जा रहा होगा तो यह सिंपली क्या होगा, यहाँ ब्रेक होकर क्या हो सकता है, या पंचर होकर यह हमारा अर्थ से कनेक्ट हो सकता है, क्योंकि ये ऑलरेडी जमीन के अंदर आता है। तो अगर कहीं पे भी हल्का से लीक होगा तो क्या होगा, ये हमारा अर्थ से कॉन्टेक्ट बना लेगा, तो यहाँ पे भी एक तरह का हमारा ये अर्थ फॉल्ट हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोगों ने समझ लिया कि अंडरग्राउंड में भी तीन तरह का फॉल्ट होते हैं, ओपन सर्किट, शॉर्ट सर्किट और अर्थ फॉल्ट। दोस्तों ये जो हमारा ओवरहेड लाइन होता है तो यह क्या होता है, हमारा पोल के ऊपर रहता है, तो इसमें अगर किसी भी प्रकार का फॉल्ट आता है तो यह हमारा जल्दी पता चल जाता है। मतलब कि सिर्फ हम लोग को देखना है कहाँ पे हमारा वायर टच है, कहाँ पे क्या है, ये हमारा ईजिली पता चल जाता है। जबकि दोस्तों अंडरग्राउंड हमारा काफी ज़्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि ये हमारा जमीन के अंदर होता है, तो इसको हम लोग कैसे पता करेंगे, तो इसके लिए हमको खोदना पड़ेगा कि कहाँ पे हमारा फॉल्ट है, तो ये थोड़ा सा हमारा डिफिकल्ट होता है इसको पता करना। लेकिन दोस्तों इतना भी हमारा मुश्किल नहीं है, अंडरग्राउंड फॉल्ट को पता करने के लिए भी हमारे पास कई मेथड है। तो दोस्तों अंडरग्राउंड में कहाँ पे फॉल्ट हुआ है कैसे पता करेंगे, इसे जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए, क्योंकि कभी भी वीडियो जाएगी तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा वो लाइक डिसलाइक करके जरूर बताइए। फिर भी कोई दिक्कत रहता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, मैं उस पर अगला वीडियो बना दूंगा। और अगर आप electrical से जुड़े रहना चाहते हैं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो चाहते हैं तो आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगली वीडियो में।